नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने official YouTube channel Sarkari today news में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि केनरा बैंक की तरफ से आ चुकी है नई भर्ती। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सीधी भर्ती है बिना परीक्षा के। तो केनरा बैंक में जो भर्ती निकाली जा रही है ये बैंक की भर्ती है, गवर्नमेंट जॉब है, नेशनलाइज बैंक है। और दोस्तों इस भर्ती के लिए आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, डायरेक्ट आपका सिलेक्शन होगा, सीधी भर्ती है। वहीं आपको बता दें इसके आवेदन शुरू हो चुके हैं। आवेदन की जो लास्ट डेट है यानी कि अंतिम तिथि जो है 30 जून 2021 है। तो 30 जून 2021 से पहले आज ही अप्लाई कर लीजिएगा, आवेदन शुरू हो चुके हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको केनरा बैंक की इस नई भर्ती की पूरी जानकारी देंगे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से, तो वीडियो को लास्ट तक देखेगा। और आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं रोजाना इसी प्रकार आपको नई भर्तियों की जानकारी मिले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि केनरा बैंक में जो भर्ती निकाली जा रही है यहां पर आपको सैलरी भी काफी अच्छी मिलेगी, कम से कम चालीस हजार रुपए प्रति माह आप जो है सैलरी पा सकते हैं। और इस वैकेंसी के लिए एज लिमिट जो है 18 से 55 साल होनी चाहिए, ऑल ओवर इंडिया की जॉब है। तो चलिए दोस्तों आपको सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं जहां पर हम आपको केनरा बैंक की इस नई भर्ती की पूरी जानकारी देंगे। तो हमारी वेबसाइट पर आने के लिए गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com. जैसे दोस्तों आप गूगल में सर्च करेंगे Sarkari Today News dot com, आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ साथ एप्लीकेशन फॉर्म है, ये रहा नोटिफिकेशन। तो जैसा कि आप देखते हैं लास्ट डेट जो है 30 जून 2021 है आवेदन करने की, और ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको कैसे भरना है सारी जानकारी आपको देंगे। सीधा आपको पहले लेकर चलते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं केनरा बैंक की नई भर्ती के बारे में। जैसा कि आप देख सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन का नाम है केनरा बैंक। पोस्ट की बात करते हैं तो चीफ डिजिटल ऑफिसर की पोस्ट है। अप्लाई आपको ऑफलाइन करना है यानी कि बाय पोस्ट ही आपको फॉर्म भर के जमा कराना है। और ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन जो है बैंगलोर की है और सिलेक्शन प्रोसेस में केवल आपका इंटरव्यू होगा यानी कि आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी। जॉब टाइप जो है बैंक की जॉब है। वहीं दोस्तों सैलरी आपको मिलेगी चालीस हजार से अस्सी हजार रुपये पर मंथ। और यहाँ पर एज लिमिट जो है मैक्सिमम पचास साल है और आईसीयू में छूट भी है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं दोस्तों एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपए है, प्लस जीएसटी देना होगा। वहीं एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और वुमेन्स के लिए एक सौ अठारह रुपए है, प्लस आपको जीएसटी भी देना होगा। वहीं दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है बी बीटेक या फिर अगर आप एमबीए पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके आवेदन जो है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। 30 जून 2021 इसकी लास्ट डेट है आवेदन करने की। यहां से आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म और साथ ही साथ नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों ही डाउनलोड करने के लिंक आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएंगे। तो जैसा कि दोस्तों आप देखते हैं ये एप्लीकेशन फॉर्म है, एड्रेस पूरा यहाँ पर दिया गया है, इसी एड्रेस पर आपको फॉर्म भर के जमा कराना है।
आप चाहे तो मेल भी कर सकते हैं, लेकिन नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़िएगा। यहाँ पर आपको आपका पूरा नाम डालना है, पिताजी का या हस्बैंड का नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, जेंडर क्या है, रिलीजन क्या है, नेशनलिटी क्या है और आपकी एज लिमिट क्या है, कैटेगरी क्या है वो डालना है। उसके बाद आपकी आपका एड्रेस क्या है, आपका परमानेंट एड्रेस क्या है, phone number, mobile number, email ID, Aadhaar card, PAN card, passport number, ये इनमें से आपके पास जो भी जानकारी है वो स्टेप बाय स्टेप आप दे दीजिएगा। आपका एक्सपीरियंस क्या है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, सारी जानकारी आपको देनी है। उसके बाद जो भी जरूरी दस्तावेज है उनकी आपको फोटोकॉपीज लगानी होगी। तो अधिक जानकारी के लिए आप इस नोटिफिकेशन को चेकआउट कीजिएगा। यहाँ पर आप देखते हैं आवेदन कब से कब तक चलेंगे, पोस्ट का नाम क्या है, नंबर ऑफ वैकेंसी क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, एज लिमिट क्या है और यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस क्या होंगे, अप्लाई कैसे करना है, सारी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। तो नेशनलिटी के बारे में साफ साफ बताया गया है कि भारत का नागरिक होना अनिवार्य है, यानी कि ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। और सिलेक्शन प्रोसेस में साफ साफ बताया गया है कि यहाँ पर आपका ग्रुप डिस्कशन या फिर इंटरव्यू होगा, लेकिन आपका एग्जाम नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको सारी जानकारी दी गई है। तो अधिक जानकारी के लिए नोटिफिकेशन को चेकआउट कीजिएगा। कोई भी सवाल है तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।